दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि अगर आपका PAN Card खो गया है या डैमेज हो गया है या किसी भी कारणवश आप उसको दोबारा अपने घर पर मंगवाना चाहते हैं तो किस तरीके से ऑनलाइन ओनली फिफ्टी रुपीज़ में आप अपने घर पर PAN Card अपना दोबारा मंगवा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों आपको ऑनलाइन अप्लाई करने के बाद एक रिसिप्ट मिल जाएगी और PAN Card को ट्रैक कैसे करते हैं कि कहां तक पहुंचा नहीं पहुंचा, उस टॉपिक पर मेरे चैनल पर ऑलरेडी एक वीडियो बनी हुई है जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप अप्लाई करने का ट्रैक भी कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको लाइव करके दिखाता हूं कि किस तरीके से आप जो है अपना PAN Card दोबारा घर बैठे वापस मंगवा सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों आपको अपने मोबाइल फ़ोन या कंप्यूटर के ब्राउज़र में टाइप कर देना है PAN Card Reprint और उसके बाद जो है आपके सामने वेबसाइट ओपन हो जाएगी जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ ही साथ आप डिस्प्ले पे भी देख सकते हैं। दो वेबसाइट होती है, हम जो है NSDL की वेबसाइट से कर रहे हैं PAN Card और UTI की वेबसाइट का भी लिंक दे दूंगा, उसका भी बिल्कुल सेम प्रोसेस होता है। तो यहाँ पर हम पहले टर्म्स एंड कंडीशन पढ़ लेते हैं। तो यहाँ पर लिखा हुआ this facility can be available by the those PAN holders who latest PAN application was proposed through NSDL, यानी कि जिसका जो है NSDL के थ्रू अप्लाई कर रहा था और जो है या फिर जिन्होंने ना Instant e-PAN apply कर रखा होगा तो वो जो है इस वेबसाइट के थ्रू अप्लाई कर सकते हैं। और जो है आप जहां से जो है PAN Card को डाउनलोड भी कर सकते हैं अगर आपका तीस दिन का हुआ। और यहाँ पर जो है Reprint का जो चार्ज है वो फिफ्टी रुपीज़ है और अगर आउट ऑफ India में PAN Card deliver होता है तो एक हज़ार रुपये के अप्रॉक्स है। तो यहाँ पर जो है PAN Card जो है वो सेम एड्रेस पे जाएगा। तो सिंपली करना क्या है, सबसे पहले हमें PAN Card का नंबर फिल कर देना है। उसके बाद जो है यहाँ पर आप आधार नंबर देख रहे हैं वो आधार नंबर फिल कर देना। यहाँ पर मंथ और फिर यहाँ पर ईयर, डेट ऑफ बर्थ का महीना और साल फिल कर देना। फिर ये जो टर्म्स एंड कंडीशन है इसको एक्सेप्ट कर लेना है। फिर ये कैप्चा कोड को यहाँ फिल करके सबमिट कर देना। चलिए हम डिटेल्स फिल कर लेते हैं। दोस्तों डिटेल्स फिल करने के बाद यहाँ पर कैप्चा कोड फिल करना है। यहाँ पर कैप्चा कोड अगर समझ में ना आए तो एरो के निशान से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद फिल करने के बाद सिंपली करना क्या है, सबमिट पे क्लिक कर देना है। अगर कैप्चा कोड समझ में ना आए चेंज कर देना। सबमिट करने का दोस्तों यहाँ पर सारी डिटेल्स ओपन हो जाएगी आपकी। आपके सामने आपका पैन नंबर पूरा शो हो जाएगा और आपका मोबाइल नंबर, आपकी ईमेल आईडी, आपका पूरा कंप्लीट एड्रेस जो भी होगा ना वो क्रॉस क्रॉस करके शो हो जाएगा। तो जो भी एड्रेस है यहाँ पर आप चेंज नहीं कर सकते, आप मोबाइल नंबर चेंज नहीं कर सकते, यहीं से जो है इसी एड्रेस पर आपका आएगा। तो सिंपली करना क्या है, नीचे की तरफ आ जाना। यहाँ पर आपके सामने ओटीपी का ऑप्शन है, तो आपके पास ईमेल आईडी और जो है फ़ोन नंबर दोनों ही है तो आप बोथ पे कर सकते हैं। और आप सिर्फ मोबाइल पे ओटीपी मंगवाना चाहते हैं तो सिर्फ मोबाइल वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओटीपी कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जो है लास्ट फोर डिजिट का फ़ोन नंबर दिख जाता है और स्टार्टिंग का कुछ ईमेल आईडी दिख जाता है। तो मैं जो है अपने मोबाइल नंबर पर ओटीपी मंगवा ले रहा हूँ। उसका टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। जैसे जनरेट ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो एक रजिस्टर्ड नंबर, जो हमारा रजिस्टर्ड नंबर है उस पर ओटीपी आ जाएगा। सिंपली उस ओटीपी को रजिस्टर्ड नंबर से देख के यहाँ पर फिल कर देना है और वैलिडेट पे क्लिक कर देना है। वैलिडेट पे क्लिक करते ही दोस्तों जो है आपके सामने एक नया ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर जो है आपके सामने पेमेंट का ऑप्शन आ गया। फिफ्टी रुपीज़ की ऑनलाइन पेमेंट करनी है। आप ऑनलाइन पेमेंट वाले ऑप्शन पे, फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और debit card, UPI, internet banking किसी से भी पेमेंट कर सकते हैं। तो हम जो है चलिए पेमेंट सेलेक्ट कर लेते हैं। पेमेंट सेलेक्ट करने का दोस्तों यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाना है, यहाँ पर आपको अमाउंट शो कर जाएगा। फिर टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करके प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर जो है अमाउंट दिखा रहा है, ट्रांजैक्शन आईडी दिखा रहा है, पे कंफर्म पे क्लिक कर देना है। पे कंफर्म पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर जो है आपका पेटीएम का ऑप्शन खुल गया है। Other bank other payment option पे क्लिक करके आप डेबिट कार्ड, नेट बैंकिंग से भी कर सकते हैं या डायरेक्ट आप पेटीएम पेमेंट बैंक से भी कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आपके पेटीएम पेमेंट बैंक के अकाउंट से ही चार्ज कटेगा। आप अपना पेटीएम वाला नंबर डालेंगे और प्रोसीड पे क्लिक कर देंगे। और अगर आप अदर डेबिट कार्ड से करना चाहते हैं तो अदर पेमेंट ऑप्शन से क्लिक करके या फिर नेट बैंकिंग से भी पेमेंट कर सकते हैं। मैं पेटीएम से कर दे रहा हूँ। उसके बाद ओटीपी आएगा, ओटीपी को फिल कर देना है। दोस्तों पेमेंट प्रोसेसिंग होने का जब वेरीफाई वगैरह हो जाएगी तो आपके सामने जो है एक ऑप्शन यहाँ पर ये वाला आ जाएगा। देखिए इस तरीके से पेमेंट वेरीफाई होगी, थोड़ा सा टाइम लेगा, ब्राउज बैक वैक नहीं करना है आपको, थोड़ा सा वेट कर लेना अगर ब्राउज़र स्लो चल रहा हो तो। इस तरीके से जो है थोड़ा सा टाइम लेगा और ब्राउज होने लगेगा। उसके बाद जो है आपकी रिसिप्ट जनरेट हो जाती है। तो इस तरीके से आपके सामने पेमेंट का सक्सेसफुल का मैसेज आ गया, ट्रांजैक्शन नंबर आ गया। फिर आपको क्लिक कर देना है कंफर्म पे। कंफर्म पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर आपके सामने आएगा click here to generate physical receipt. तो जो PAN Card की रिसिप्ट है वो जनरेट करने के लिए आपको इस पर क्लिक कर देना है और उसके बाद आपका जो रिसिप्ट है PAN Card का वो जनरेट हो जाएगा। और ये जो है रिसिप्ट आपको संभाल के रख लेना है, इसे आप प्रिंट आउट ले सकते हैं या सेव डिस्प्ले पे भी देख सेव कर सकते हैं पीडीएफ के। ये आपके काम आएगा आपको ट्रैक करने के। तो दोस्तों कैसी लगी इन्फॉर्मेशन, वीडियो अगर पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।